हलो एवरिवन और आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे मुल्क राज आनंद के द्वारे लिखी एक स्टोरी जिसका नाम है दा बारबार्स ट्रेड यूनियन इस स्टोरी में दिखाया गया है कि आजादी से पहले हमारे समाज में जाती बात का दोस्ट था और लोवर कास्ट होने के काराण कैसे लोगों को दवाय जाता था उन्हें इंसल्ट फिल कराया जाता था बात करा कहानी के मेंन करेक्टर्स की तो इस कहानी में मेंनली टू करेक्टर्स हैं चंदू और नेरेटर narrator यानि कहानी बताने वाला, कहानी सुनाने वाला और ये जो narrator है वो चंदू का दोस्त भी है चंदू एक नाई का बेटा है और narrator एक अपरकास्ट का लड़का है अब narrator का मानना है कि चंदू का नाम भी इतियास के पन्नों में लिखा जाना चाहिए जहां महान लोगों के नाम लिखे जाते हैं और narrator का यह मानना इसलिए भी है क्योंकि narrator चंदू को बहुत ज़्यादा माइंडिर समझता है क्योंकि चंदू हर एक काम को बहुत ही अच्छे से करता है जैसे एक ततया को पकड़ कर उसका डंक निकाल कर फिर उसके पैर में धागा बांद कर उसे उड़ाना अब यही सब जब narrator करने की सोचता है तो ततया उसे डंक मार देती है चंदू पतंग बना कर और फिर से उड़ाया भी करता है पर चंदू इस्टडीज में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है क्योंकि उसे टाइम ही नहीं मिल पाता है वह जैसे ही स्कूल से आता है तब ही उसके पता किसी ने किसी के घर उसे भिज़ दिया करते हैं बाल काटने के लिए या शेप करने के लिए अब ऐसी होने के करानथ चंदू को स्कूल में कोई फीस भी नहीं देनी होती है जबकि narrator को फीस देनी पड़ती है यह बात जबसे narrator की मा को पता चली है वह चंदू से जैलिस फील करने लगी है अब narrator की मा narrator से यह भी कहती है कि तुम चंदू से दूर रहा करो क्योंकि हम जनरल काश्ट के हैं और भै ऐसी लेकिन नेरेटर इस बात पर ध्यान नहीं देता अब कुछ दिनों के बाद चंदू के फादर की डैथ हो जाती है और पूरे घर की जिम्मेदारी चंदू पर आ जाती है और अब भै पूरे पूरे दिन लोगों के घर जाकर उनके बाल कारता है शेप करता है अब एक दिन क्या होता है चंदू नेरेटर से मिलता है और नेरेटर से कहता है कि तुमने वो डैंटिस्ट की यूनिफर्म देखी है कितनी अच्छी लगती है और अब चंदू भी डैंटिस्ट की तरह ही कपड़े पहनना चाता है साथ ही उसे शरम भी आती है कि वह ऐसे कपड़े पहन कर कैसे दिखेगा और साथ ही वह यह तरक भी देता है कि मैंने अपने पापा के साथ इतना तु सीख लिया है कि pimples कैसे ठीक करें या अगर blade से कट जाए तो उसे ठीक कैसे करें क्या हुआ अगर मैं doctor की तरह educate नहीं हूँ अब इसकी इस बात से narrator यानि चंदू का friend agree हो जाता है अब कुछ दिनों के बाद चंदू जब narrator के घर आता है तो narrator देखता है कि चंदू ने same उसी doctor की तरह कपड़े पहने हुए है वही leather की jacket और जूते और एक purse है जिसमें उसने अपने बार बार बारा समान लख रखा है और अब वह एक doctor के style में खड़ा है और अपने दोस्स से पूचता है कि वह कैसा लग रहा है narrator भी बता देता है कि वह बहुत अच्छा लग रहा है अब चंदू सेविंग करने के लिए अपने landlord बिजय चंद के घर जाता है और जैसे ही बिजय चंद के बेटे की नजर चंदू पर पढ़ती है बैताली बजाता हुए कहता है कि चंदू दबार बार आ गया अब यह सुनके विजय चंद आयाते हैं और विजय चंद चंदू को देखते ही कहते हैं कि क्या पहन के आयो ये मेरे घर पर चमड़े के बैग और जूते ये तो आइनिमल्स की खाल से बना होता है और कुछ गालियों के साथ कहता है कि son of pig get out from here अब चंदू कहता है कि साहब मैंने डॉक्टर के कपड़े ही तो पहने है ऐसा क्या गरत कर दिया तब विजय चंद कहता है कि बही कपड़े पहन जो तेरे status यानि low status पर सूट करते हैं अब चंदू को बहुत बुरा लगता है अब इस जगाए एक पंडित भी है तो चंदू उससे भी पूछता है कि क्या मेरे कपड़े अच्छे नहीं है तो पंडित भी कहता है कि हाँ कि तुम low caste के हो तो तुम इन कपड़ों को डिजर्ब नहीं करते अब चंदू गुसा होकर अपने घर चला जाता है अगले दिन नैरेटर स्कूल से आने के बाद अब इन दोनों दोस्तो ने पहले कभी ये तै कि आता है कि जब भी हमें एक दूसरे को बुलाना होगा तो घर के बहर आ कर सीटी बहा दिया करेंगे तो दूसरा बंदा समझ जाएगा कि उसका दोस्त बुला रहा है अब narrator को CT की अबास सुनाई देती है और narrator दोड़ कर भाहर आता है अब चंदू कहता है कि इन लोगों ने मेरा मजाग बनाया है पर मैंने भी कुछ सोचा है जिससे मैं इने सबक सिखाऊंगा और हाँ मैं हरताल पर हूँ है मैं आज से किसी के भी बाल या शेव नहीं करूँगा अब चंदू एक पुरानी साइकल खरीदता है और उसे चलाना सीख लेता है और बैग गाओं के भाहर जाकर लोगों के शेव करता है और अपने गाओं में किसी के भी शेव या बाल नहीं काड़ता अब एक दिन चंदू और इसका दोस नेरेटर दोनों एक बनियान ट्री के नीचे खड़े होते हैं अब भही पास में गाओं के कुछ लोग खड़े हैं और बात है कर रहे हैं और उन सब के बाल लंबे हो गए हैं क्योंकि चंदू स्ट्राइक पर है और बाल और दाली बड़ी होने के काराण बेश सब बहुत ही बुरे दिखाई दे रहे हैं अजीब से दिखाई दे रहे हैं अब नेरेटर उन सब को देखकर चिलाता है तो वीवर्स माने एक बड़े बालो बाला जानबर होता है अब ये बात बहाँ के सावकार सुन लेते हैं और नेरेटर और चंदू बहां से भाग जाते हैं अब पूरी तरीके से गाउं में ये बात फैल चुकी है कि चंदू स्ट्राइक पर है और जितने भी अपरकाष्ट के लोग हैं अब उनकी फैमिली भी उन पर हस रही थी अब सब लोग प्लान करते हैं कि वह गाउं में दूसरे बारवर का इंतिजाम करेंगे पर यह दूसरा बारवर चंदू का भाई ही होता है तो चंदू के मना करने पर यह भी काम करने को मना कर देता है अब चंदू वहाँ आसपास गाउं के सभी बारवर्स को इकटा करता है और एक यूनियन मनाता है जिसका नाम रखता है दा बारवर्स ट्रेड यूनियन और यूनियन में यह भी तैकिया जाता है कि अब हम घर घर नहीं जाएंगे बलकि जिसे बाल या शेप बनमा नहीं है बें हमारे पास आएगा तो दोस्तों यह थी हमारी स्टोरी मुलक राय आनंद के दौरा लिखी The Bar Wars Trade Union इंगले से जुड़े किसी भी तरह के नोट्स पाने के लिए आप हमें वाट्सप भी कर सकते हैं थैंक यू जाएं